तो प्यारे साथियों, जैसा कि आप सभी को मालूम होगा, अपनी संस्कृत की शिक्षण विधियों पर एक वीडियो सीरीज चल रही थी और वो कंप्लीट हो चुकी है। देखिए, यहाँ पर एक चीज़ आपको समझनी है, दो लैंग्वेज होती हैं, एक तो लैंग्वेज फर्स्ट और एक होती है लैंग्वेज सेकंड। तो यदि आप लैंग्वेज फर्स्ट के रूप में संस्कृत लेते हैं तो आपको ये वीडियो नहीं देखना है, ये वीडियो आपके लिए नहीं है। लेकिन यदि आप लैंग्वेज सेकंड के रूप में संस्कृत लेते हैं तब ये आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि एक टॉपिक है यहाँ पर संस्कृत शिक्षण अभिरुचि प्रश्न, ठीक है। तो ये जो अभिरुचि प्रश्न वाला टॉपिक है ये मैंने अभी तक नहीं पढ़ाया आपको, क्योंकि ये केवल लैंग्वेज सेकंड के लिए था। लैंग्वेज फर्स्ट में यदि आप संस्कृत लेते हैं और शिक्षण विधियों की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए शिक्षण विधियां कंप्लीट हो चुकी हैं, इस टॉपिक को छोड़ करके आपको पूरे पढ़ लेने हैं। लेकिन यदि लैंग्वेज सेकंड के रूप में संस्कृत लेते हैं तो आपको ये टॉपिक और पढ़ना है। तो ये टॉपिक आज के इस वीडियो में कंप्लीट करवा दूंगा और इसी के साथ लैंग्वेज सेकंड का अपना संस्कृत की शिक्षण विधियों का सिलेबस भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको देख लेते हैं एक बार। तो यह है वीडियो का भाग 27 और इससे पहले वाले 26 भाग भाषा फर्स्ट के लिए भी समान उपयोगी थे और भाषा सेकंड के लिए भी समान उपयोगी थे। तो वो दोनों ही भाषाओं के रूप में यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको पढ़ना है। अभिरुचि प्रश्न वाला टॉपिक और शिक्षण कौशल वाला जो टॉपिक है ये मिला जुला टॉपिक है और ये केवल भाषा सेकंड के कॉम्पिटेटर्स को पढ़ना है। तो आज हम इसमें दोनों ही चीज़ें कवर करेंगे। तो इसकी पीडीएफ जो है 26 भागों की वो ऑलरेडी अपलोड कर दी गई है अपने Telegram Channel पर, तो वहां से आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम का एक ऐप होता है, वो इंस्टॉल करके वहां पर Sky Educare लिख करके सर्च करोगे तो आपको पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो चलिए अब बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है sk katariya और आप देख रहे हैं Sky Educare का यूट्यूब चैनल। और समय पर नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कीजिएगा, ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो अपलोड किया जाए उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो प्यारे साथियों, इस प्रकार से आज का अपना टॉपिक है अभिरुचि प्रश्नाः और शिक्षण कौशल। तो जितने भी इंपॉर्टेंट शिक्षण कौशल है वो आज हम इसमें पढ़ेंगे। यहाँ पर सभी शिक्षण कौशल मैंने लिख दिए हैं, लेकिन इनमें से जो इंपॉर्टेंट हैं, जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं, उनको हम विशेष रूप से पढ़ेंगे। तो ये सभी लैंग्वेज सेकंड के लिए है। तो देखिएगा, संस्कृत शिक्षण में अभिरुचि प्रश्नों का क्या महत्व है और अभिरुचि प्रश्न किसे कहते हैं। देखिए, संस्कृत शिक्षण में छात्रों को अभिरुच्यात्मक प्रश्नों के पठन से विषय वस्तु प्रभावी ढंग से समझ में आ जाती है, अतः शिक्षण में अभिरुचि प्रश्नों का महत्व है। कहने का तात्पर्य यह है कि संस्कृत शिक्षण के अंदर अभिरुचि मीन्स रुचिपूर्ण प्रश्न यदि पूछे जाएंगे और रुचिपूर्ण प्रश्नों को पूछते हुए विषय वस्तु को आगे बढ़ाया जाएगा तो प्रभावी ढंग से जो विषय वस्तु है ये हमें समझ में आ जाती है। इसलिए अभिरुचि प्रश्नों का विशेष महत्व है। अभिरुचि अंग्रेजी भाषा के इंटरेस्ट शब्द का अनुवाद है, यानी कहने का तात्पर्य यह है कि अभिरुचि को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, इंटरेस्ट। तो जिस विषय में आपका इंटरेस्ट होगा उसको पढ़ने में आपको बहुत मजा आएगा, ठीक है।
तो अभिरुचि प्रश्नों में क्या होता है, इंटरेस्टिंग प्रश्न होते हैं और इंटरेस्टिंग प्रश्न यदि आपसे पूछे जाएंगे तो आपका पढ़ाई में मन लगा रहेगा। तो अंग्रेजी में इंटरेस्ट शब्द लैटिन भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है रुचि से संबंधित। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर एलन गेज ने क्या कहा है शिक्षण अभिरुचि प्रश्नों के बारे में। ये एक विद्वान हैं, 1968 में इन्होंने कहा कि शिक्षण कौशल या शिक्षणाभिरुचि वह विशिष्ट अनुदेशन प्रक्रिया है जिसे अध्यापक अपने कक्षा शिक्षण में प्रयोग कर सकता है। यह शिक्षण क्रम की विभिन्न क्रियाओं से संबंधित है जिन्हें शिक्षक अपनी कक्षा अंतःक्रिया में लगातार प्रयुक्त करता है। यानी ऐसी क्रिया जिसको अध्यापक कक्षा में अंतःक्रिया में, अंतःक्रिया मीन्स है कि अध्यापक और छात्र के बीच में जो वार्तालाप होता है, प्रश्न उत्तर का जो सिलसिला चलता है, उसमें लगातार प्रयुक्त कर सकता है कौन? शिक्षक। क्योंकि अभिरुचि मीन्स ये रुचिपूर्ण प्रश्नों का एक तरीका है और यह क्रमबद्ध तरीके से चलता रहता है। यह शिक्षण क्रम की विभिन्न क्रियाओं से संबंधित होता है जिन्हें शिक्षक अपनी कक्षा में प्रयोग में लाते हैं ताकि अंतःक्रिया अच्छे से हो सके और विषय वस्तु है वो काफ़ी अच्छे ढंग से, प्रभावी ढंग से प्रस्तुत की जा सके और बच्चों को समझाया जा सके। शिक्षणाभिरुचि को शिक्षण कौशल भी कहा जा सकता है। तो शिक्षणाभिरुचि जो है इसको शिक्षण कौशल भी कहा जा सकता है। अब यहां पर शिक्षण कौशल या शिक्षणाभिरुचि की कुछ विशेषताएं देख लीजिएगा। प्रभावी शिक्षण में सहायक होते हैं, यानी शिक्षण को प्रभावी बनाने में शिक्षण कौशल सहायक होते हैं और शिक्षणाभिरुचि प्रश्न जो होते हैं वो भी सहायक होते हैं, क्योंकि रुचिपूर्ण ढंग से प्रस्तुत की गई चीज जो है वो अपना विशेष महत्व रखती है। शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति में सहायक होती है। यदि प्रभावी शिक्षण है तो वह शिक्षण के उद्देश्यों की प्राप्ति में जरूर सहायक होगी। शिक्षण प्रक्रिया सरल व बोधगम्य हो जाती है। शिक्षार्थियों को सीखने में सहायता प्रदान करती है। कक्षा में शिक्षण की परिस्थितियां उत्पन्न करती है। शिक्षण कौशलों के प्रशिक्षण से शिक्षक व्यवहार में परिवर्तन आता है, यानी शिक्षण कौशलों के प्रशिक्षण से शिक्षक का जो व्यवहार है, टीचर का जो व्यवहार है, उसमें भी परिवर्तन आता है। तो ये कुछ विशेषताएं हैं, बहुत ही सरल भाषा में लिखी गई है, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गई होगी। तो प्यारे साथियों, यहाँ पर प्रमुख शिक्षण कौशलों की चर्चा करते हैं। एलन तथा रोयन ने उन्नीस सौ उनहत्तर में कुल चौदह शिक्षण कौशल बताए, लेकिन इसके बाद में भारतीय शिक्षा शास्त्री बी के पासी ने उन्नीस सौ छिहत्तर में शिक्षण कौशलों का अध्ययन किया और तेरह शिक्षण कौशलों की व्याख्या की। अब वो तेरह शिक्षण कौशल कौन-कौन से हैं एक बार देख लीजिएगा, जिसमें पहला है प्रस्तावना कौशल, दूसरा प्रश्न कौशल, इसके बाद समीपता की प्राप्ति, छात्र के व्यवहार के लिए कौशल, दृष्टांत कौशल और उद्दीपन भिन्नता कौशल। यहां तक छह हो गए।
और सातवां है मौन तथा अशाब्दिक अंतःक्रिया कौशल, पुनर्बलन, प्रोत्साहन, श्यामपट्ट, अनुदेशन, उद्देश्यों को लिखना, खोजपूर्ण प्रश्न कौशल और व्याख्या कौशल। तो ये कुल हैं तेरह कौशल। तो यहाँ पर जो प्रमुख कौशल हैं इनमें से जो अपने एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण हैं, जिनसे प्रश्न पूछे जाते हैं, उनको हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। पूरे तेरह पढ़ने का यहाँ पर कोई लाभ नहीं होगा, इसलिए जो महत्वपूर्ण हैं, जिनसे प्रश्न पूछे गए हैं और जिनसे पूछे जाएंगे, वो सभी हम इस वीडियो में आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पर पहला और सबसे महत्वपूर्ण कौशल है प्रस्तावना कौशल। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। प्रस्तावना कौशल का उद्देश्य क्या होता है? पूर्व ज्ञान परीक्षण, यानी पाठ को प्रारंभ करने से पहले बच्चे के पूर्व ज्ञान को जांचना और उसके बाद में उस ज्ञान से जोड़ते हुए उसको नए पाठ को पढ़ाना ही प्रस्तावना कौशल का उद्देश्य है। तो पूर्व ज्ञान परीक्षण करना क्या है? मूल उद्देश्य है प्रस्तावना का। प्रस्तावना क्या होती है एक बार समझिएगा। पाठ को प्रारंभ करने से पहले बच्चों के पूर्व ज्ञान को जांचते हुए, पूर्व ज्ञान से जोड़ते हुए, देखिए पूर्व ज्ञान को जांचते हुए वह पूर्व ज्ञान से जोड़ते हुए वर्तमान पाठ की ओर बढ़ने के लिए काम में लिया जाने वाला कौशल ही प्रस्तावना कौशल है। समझ गए होंगे। इसे पाठ प्रारंभ कौशल व विन्यास प्रेरण कौशल भी कहा जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि अध्यापक पाठ पढ़ाने से पहले बच्चों से ये जानने की कोशिश करता है कि वो इस पाठ के बारे में कुछ पहले से जानते हैं या नहीं जानते, और ये जांचने के लिए वह कुछ प्रश्न पूछता है। तो पहला प्रश्न ऐसे होगा जिसका आंसर बच्चे को सौ परसेंट आएगा, यानी बच्चा जो चीजें जानता है उसी से रिलेटेड वो प्रश्न पूछेगा, यानी पूर्व ज्ञान से उसको जोड़ेगा। उस प्रश्न का जब बच्चा आंसर देगा तो अध्यापक को पता लग जाएगा कि हाँ ये चीज तो इसको मालूम है। <clears throat> फिर थोड़ा सा कठिन प्रश्न पूछेगा और उस कठिन प्रश्न का उत्तर भी बच्चा दे देगा, तो फिर थोड़ा और कठिन पूछेगा। ऐसे करते करते वह एक ऐसे प्रश्न पर जाएगा जिसका आंसर उसको नहीं आएगा, और वो प्रश्न कोई ज्यादा लंबा नहीं होगा, यानी ज्यादा दूर नहीं होगा, चौथा या पांचवा प्रश्न ही समस्यात्मक प्रश्न होगा, ठीक है। और उसका आंसर बच्चे को नहीं आएगा तो उसका आंसर बताने के लिए वह उस नए पाठ को पढ़ाएगा, यानी प्रश्न इस प्रकार का होगा, अंतिम प्रश्न समस्यात्मक प्रश्न, जो उसे नया पाठ पढ़ाने के लिए प्रेरित करेगा और उसका आंसर उस पाठ को पढ़ाने के बाद बच्चों को अपने आप मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिएगा, इसमें प्रश्न पूर्व ज्ञान से संबंधित किए जाते हैं। पूर्व ज्ञान से यानी कि जो ज्ञात जो चीज़ें हैं उससे अज्ञात की ओर, ठीक है। तो प्रश्न जो हैं वो ज्ञात से अज्ञात की ओर किए जाते हैं। यहाँ प्रश्न सरल व स्पष्ट होते हैं, यानी सीधे साधे प्रश्न होते हैं, सरल होते हैं, जिनका उत्तर स्पष्ट होता है, बच्चा आसानी से उसको समझ जाता है प्रश्न को। यहाँ प्रश्न चार या पांच ही होते हैं। अंतिम प्रश्न समस्यात्मक होता है जो पाठ की ओर बढ़ने का एक कदम है। यह ध्यान रखने योग्य है कि प्रश्नों में क्रमबद्धता हो तथा प्रश्न अप्रासंगिक न हो। देखिए, प्रश्नों में क्रमबद्धता से तात्पर्य यह है कि पहला जो प्रश्न होगा उसका जो आंसर आएगा उससे दूसरा प्रश्न स्टार्ट होगा। जैसे कि एक सिंपल सा प्रश्न पूछा कि भारत की राजधानी कहाँ है, तो हम बताएंगे नई दिल्ली। तो दूसरा प्रश्न जो स्टार्ट होगा वो नई दिल्ली से स्टार्ट होगा कि नई दिल्ली का मुख्यमंत्री कौन है, तो बच्चे मुख्यमंत्री का नाम बताएंगे। तो उस मुख्यमंत्री के नाम से फिर तीसरा प्रश्न शुरू होगा। ऐसे करते करते पांच प्रश्न पूछे जाएंगे। तो प्रश्न जो हैं वो बहुत ही ध्यानपूर्वक बनाने होते हैं और अंतिम प्रश्न जो है वो इस प्रकार से घुमा फिरा करके उस पाठ से संबंधित होना चाहिए जो हम पढ़ाने वाले हैं, और उसका उत्तर बच्चों को नहीं आएगा, यानी समस्यात्मक वो प्रश्न होना चाहिए और उसका उत्तर देने के लिए ही हम उस पाठ को पढ़ाएंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो अगला कौशल है प्रश्नोत्तर कौशल। इसका क्या उद्देश्य है? इसका उद्देश्य है अभिव्यक्ति, यानी यहां पर पाठ के भाव से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। जिस प्रकार का हमारा उद्देश्य होता है उस पाठ का, उसी प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है और उसमें बच्चों की अभिव्यक्ति देखी जाती है कि किस प्रकार से बच्चा व्यक्त करता है अपनी बातों को और जो पढ़ा है उन चीजों को। इसलिए इसका उद्देश्य हो गया अभिव्यक्ति। देखिए, इसमें जो ध्यान रखने वाली बातें हैं वो ये हैं कि विषय से संबंधित सार्थक प्रश्न होने चाहिए जो विषय के भाव को स्पष्ट करें तथा वांछित उद्देश्य की पूर्ति करें, यानी जो हम हमको जो उद्देश्य चाहिए उसकी पूर्ति करने वाले प्रश्न होने चाहिए। छात्रों को उस विषय में अभिव्यक्ति देने की क्षमता मिल सके, यानी प्रश्न ऐसे होने चाहिए कि बच्चा उसको आंसर दे सके, यानी विषय वस्तु से संबंधित प्रश्न होने चाहिए जो आपने उसे पढ़ाया है। भाषा जो है प्रश्न पूछने की वो छात्रों के स्तर के अनुसार हो, ऐसा नहीं हो कि बच्चे आपकी भाषा ही नहीं समझ पाएं। प्रश्न क्रमबद्ध तथा संक्षिप्त हों। प्रश्न जो है वो उसमें तारतम्यता होनी चाहिए, क्रमबद्ध होने चाहिए तथा छोटे प्रश्न होने चाहिए। तो ये कुछ मुख्य बातें हैं प्रश्नोत्तर कौशल की जो आपको याद रखनी चाहिए। अगला कौशल है खोजपूर्ण कौशल। देखिए, इसमें क्या होता है, यदि आपने बच्चे को कोई प्रश्न पूछा और उसका आंसर वह नहीं दे पाया तो आपको क्या करना है, उस प्रश्न से संबंधित ही कोई दूसरा ऐसा प्रश्न पूछना है ताकि बच्चा आपकी बात को समझ सके और उस प्रश्न का उत्तर दे पाए। ठीक है, यानी उसका उत्तर खोज सके, इसीलिए इसको खोजपूर्ण प्रश्न कौशल बोला गया है। देखिए इसमें क्या लिखा गया है, यदि कोई छात्र किसी प्रश्न का उत्तर न दे पा रहा हो तो उससे संबंधित कोई दूसरा प्रश्न पूछना जो कि पहले प्रश्न से संबंधित हो, जिसे छात्र अपने पूर्व ज्ञान को अपने टॉपिक से जोड़ सके। यही होते हैं खोजपूर्ण प्रश्न। अगला कौशल है श्यामपट्ट कौशल। यह भी बहुत महत्वपूर्ण कौशल है। इसका उद्देश्य होता है लेखन कौशल विकास, यानी लिखने का जो कौशल है उसका विकास करना ही श्यामपट्ट कौशल कहलाता है। इसमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण बातें हैं वो समझिएगा। शिक्षण प्रक्रिया के दौरान श्यामपट्ट का सही तरीके से प्रयोग करना ही श्यामपट्ट कौशल के अंतर्गत आता है। श्यामपट्ट ब्लैक बोर्ड को कहते हैं, कंफ्यूजन नहीं रखना आपको। जो आपका ब्लैक बोर्ड होता है कक्षा में उसको श्यामपट्ट कहते हैं। इसकी जगह आजकल व्हाइट बोर्ड भी आने लग गए हैं, सफ़ेद बोर्ड आने लग गए हैं, उस पर मार्कर से लिखते हैं। बात एक ही है, कहने का मतलब जो बोर्ड होता है लिखने वाला उसका कौशल जो है उसकी यहाँ पर बात हो रही है। छोटी कक्षा के लिए श्यामपट्ट कौशल अति आवश्यक है, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं वो बहुत ही दोषपूर्ण या त्रुटिपूर्ण लिख सकते हैं, इसलिए आप प्रत्येक शब्द को श्यामपट्ट पर लिख करके समझाएंगे तो बच्चे आसानी से समझ पाएंगे और त्रुटिपूर्ण नहीं लिखेंगे। जैसे श्यामपट्ट पर जो भी लिखना हो स्वच्छ लिखना हो, स्पष्ट लिखना हो, सीधी लाइन में लिखना चाहिए। अक्षरों का आकार जो है वो कक्षा के अनुरूप होना चाहिए, यानी कि अंतिम पंक्ति में भी यदि कोई छात्र बैठा है तो उसको भी वह दिखना चाहिए आपका लिखा हुआ। ऐसा नहीं है कि दूर वाले को नहीं दिख रहा है, आपने बारीक बारीक लिख दिया। तो उचित अक्षरों का आकार होना चाहिए, लाइनें सीधी होनी चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए, स्वच्छ होना चाहिए। चित्र आदि यदि आप ब्लैक बोर्ड पर बनाते हैं तो आप रंगीन चाक का प्रयोग भी कर सकते हैं। श्यामपट्ट पर मार्जनी यानी कि जो डस्टर का प्रयोग करते हैं वो सदैव ऊपर से नीचे की तरफ लाना चाहिए। इसका एक मनोवैज्ञानिक कारण यह है कि जो डस्ट उड़ती है, जो चाक की जो डस्ट है वो उड़ेगी तो बच्चों की आंखों में गिर सकती है, अध्यापक की आंख में गिरेगी, इधर उधर उड़ेगी। तो इसका सही तरीका होता है यदि आप ऊपर से डस्टर को नीचे की तरफ लाएंगे धीरे धीरे सीधा का सीधा, तो डस्ट नहीं उड़ेगी, वह नीचे आ जाएगी एकदम से। तो ये एक तरीका होता है श्यामपट्ट को यानी कि ब्लैक बोर्ड को साफ करने का। काठिन्य निवारण व अशुद्धि संशोधन के समय उपयोगी। यदि कोई कठिन शब्द आ जाता है तो अध्यापक ब्लैक बोर्ड पर लिख करके उसको स्पष्ट करता है, तो वहां पर इसका महत्व और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। मूल्यांकन तथा गृह, गृह कार्य के समय उपयोगी। यदि आप मूल्यांकन कर रहे हैं तो मूल्यांकन प्रश्न आप ब्लैक बोर्ड पर लिख सकते हैं। होमवर्क देना चाहते हैं तो होमवर्क भी आप ब्लैक बोर्ड पर देख करके लिख करके दे सकते हैं।
अगला जो टाइप है वो है अन्वेषण प्रधान प्रश्न। इसका उद्देश्य होता है ज्ञान का दृढ़ीकरण, यानी जो ज्ञान हमने अर्जित किया उसका दृढ़ीकरण करना, उसको दृढ़ कर लेना, मजबूत कर लेना। इसमें किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं? समस्यात्मक प्रश्नों के विकल्प के रूप में इस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। यानी समस्यात्मक प्रश्न, किसी प्रश्न में बच्चे की समस्या आ गई तो उसके विकल्प के रूप में हम दूसरा प्रश्न पूछ सकते हैं, उसको हम अन्वेषण प्रधान प्रश्न बोलते हैं। उसी उत्तर को किसी दूसरे प्रश्न के माध्यम से प्राप्त करने का प्रयास किया जाता है। यह प्रश्न भी पूर्व ज्ञान पर आधारित होते हैं, लेकिन यह प्रश्न मूल भाव से दूर नहीं होने चाहिए। तो कहने का तात्पर्य यह है कि बच्चे को आपने कोई प्रश्न पूछा, यदि वह उसका आंसर नहीं दे पाता है तो आप उसको दूसरा प्रश्न पूछ सकते हैं, लेकिन पाठ का जो मूल भाव है उससे वह दूर नहीं होना चाहिए। इस तरह के प्रश्नों से छात्रों में चिंतन शक्ति, कल्पना शक्ति व मनन शक्ति का विकास होता है। तो ये थे अन्वेषण प्रधान प्रश्न। अगला कौशल है प्रवाह कौशल। तो जैसा कि नाम से स्पष्ट है, प्रवाह है, तो इसका उद्देश्य हो गया प्रवाह होना या निरंतरता, यानी शिक्षण में निरंतरता बनी रहे, प्रवाह बना रहे, इसलिए इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए इसमें क्या होता है, इस तरह के प्रश्नों में अध्यापक छात्रों को प्रोत्साहित करता है। प्रोत्साहित मीन्स फीडबैक देता है, उनको मोटिवेट करता है, अतः इसे पुनर्बलन कौशल भी कहा जाता है। ठीक है, तो इसका दूसरा नाम पुनर्बलन कौशल भी हो सकता है। यह पुनर्बलन मौखिक या लिखित तथा सकारात्मक या नकारात्मक दोनों प्रकार का हो सकता है। जैसे कई बार हम बच्चों की कॉपी में नोट डालते हैं कि राइटिंग सुधारो, या कोई दूसरा प्रकार का नोट डालते हैं कि बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छा प्रयास है, वेरी गुड, इस प्रकार के नोट्स डालते हैं। तो ये लिखित भी हो सकता है या हम मौखिक भी बच्चे को बता सकते हैं कि ये सुधार करो या आपने बहुत अच्छा प्रयास किया। तो इस तरह के जो प्रश्न होते हैं वो प्रवाह कौशल या पुनर्बलन कौशल के अंतर्गत आते हैं। तो प्यारे साथियों, इस प्रकार से हमने संस्कृत के दोनों ही लेवल का और दोनों ही लैंग्वेजेस का जो संस्कृत की शिक्षण विधियों का सिलेबस था वो कंप्लीट कवर कर लिया है, और जो टॉपिक बचा हुआ था वो भी आज हमने पढ़ लिया है। तो इस प्रकार से अपना संस्कृत की शिक्षण विधियों का सिलेबस यहाँ पर पूरा होता है और अब इसकी टेस्ट सीरीज शुरू करेंगे, साथ में हिंदी की शिक्षण विधियाँ भी स्टार्ट हो जाएगी कल से ही। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और इसमें बताई गई बातें भी आप समझ पाए होंगे। अगर आप समझ पाए हैं और वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक और शेयर कर सकते हैं, और आपको कोई भी डाउट है तो निसंदेह आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।